बांगलादीश से शेख हसीना को जटका हसीना का डिप्लोमेटिक पासपोर्ट रद अब क्या करेंगी शेख हसीना बांगलादीश में तक्ता पलट हुए काफी दिन बीच चुके हैं बावजिनिश के ना तो हिंसा की घटनाएक थम रही हैं और ना ही पूर्व पीम सेख हसीना की मुसीव दे जहां तक्ता पलट के बाद एक तरफ उरकी पार्टी आवामीरी की कारकरताओं से मारपीटी खबरे लगातार सामने आ रही हैं शेख हसीना पर भी मुकदमे दर्ज हुए हैं अब इसी वीच खबर सामने आई है कि अंतरिम सरकार के ग्रे विभाग ने शेख हसीना के समय से सांसदों को जारी किये गए सभी राजनेग पासपोर्ट भी रद्ध कर दिये गये हैं जिसमें पूर्व प्रधान मंतरी शेख ह बांगरादेश की सरकार की तरफ से कारण दिया गया है कि शेख हसीना के खिलाप अब तक 44 आपराधिक मुकदमें दर्ज हो चुके हैं इसके साथ ही कुछ और मुकदमें अभी दर्ज हो सकते हैं ऐसे में जरूरी है कि उन पर पाबंदी लगाने के लिए उनका डिप्लमेट पासपोर्ट रद्जी किये जाने के बाद उनको विदेश में शरण मिलना मुश्किल हो गया है इसके साथ ही अंतरिम सरकार ने उनके अनेक सहयोंगों के ही डिप्लमेटिक पासपोर्ट रद्ध कर दी हैं जिससे वह बांगलादेश छोड़कर भाग न पाएं और अगर उन बांगलादेश की मुख्य पक्षी पार्टी बी एनपी यानि बांगलादेश निशनल पार्टी ने भारत से शेख हसीना के प्रत्यारपन की मांग की है ताकि उन पर बांगलादेश में मुकदमा चलाय जा सके शेख हसीना के खिलाफ बांगलादेश में हत्या समीद कई माम तक्षर किये थे जिसमें दोनों देश एक दूसरे के देशों से भाग कर आए लोग यानि भगोडे को प्रत्यारपित करते हैं। इस बीच BNP की मुकिया पूर्प्रथारमंतिक खालिदा जीया का कहना है कि शेख हसीना के अपरात प्रत्यारपन योग है। इसलिए उन्हें भारत से वापस बांगलादीश भेजा जाना चाहिए।